सौतेली माँ। एक गांव में रतनलाल नामक एक बहरा युवक था। उसकी माँ मर गई थी, जिससे उसके पिता ने दूसरी शादी की। रतनलाल को सौतेली माँ खूब सताया करती थी। खेत के कामों के साथ उसे घर के कामकाज भी करने पड़ते थे। बैल की तरह काम करने पर भी उसकी सौतेली माँ उस पर दोषारोपण करती कि वह बड़ा आलसी है, झींक उठाती, गालियां भी सुना देती। अपने पुत्र की यातनाएं देखकर भी रतनलाल का पिता अपनी दूसरी पत्नी के भय से उसे डांट डांटता न था, बल्कि मन ही मन वह दुखी होता था। एक दिन रात को रतनलाल मवेशियों की झोपड़ी में सो रहा था। आधी रात के वक्त जब उसकी आंखें खुली तो देखा कि सौतेली माँ एक लाठी लेकर उसकी ओर बड़ी चली आ रही है। रतनलाल ने सोचा कि सौतेली माँ उसको मारने के लिए आ रही है। वह डर गया और अंधेरे में कहीं भाग गया। आखिर रतनलाल एक नगर में पहुंचा। उस नगर का राजा बड़ा ही भोला था। राजा ने रात को एक सपना देखा। वह यह था कि बड़ी रानी की पुत्री को छोटी रानी मार डालने का प्रयत्न कर रही है। वह जाग पड़ा, मन ही मन घबराने लगा। दूसरे दिन दरबारियों को संबोधित कर राजा ने कहा, कल रात को मैंने एक सपना देखा है। उस सपने का समाचार अगर कोई बताएगा तो उसको एक हजार रुपयों का पुरस्कार दिया जाएगा। दरबारी सब मौन रह गए। वे सब राजा के भोलेपन से भली भांति परिचित थे। सबको मौन देख राजा ने मंत्री की ओर मुड़कर कहा, मेरे सपने का समाचार बताने वाला व्यक्ति कोई शायद दरबार में नहीं है। इस बात का ढिंडोरा पिटवाइए। ढिंडोरा जब पिटवाया जा रहा था, उस वक्त रतनलाल उस नगर में पहुंचा। ढिंडोरा तो उसने सुना, परंतु वह बहरा था, इसलिए ढिंडोरे का समाचार उसे साफ सुनाई न दिया। उसे लगा कि जनता अपनी तकलीफों राजदरबार में जाकर सुनावे, इसी बात का ढिंडोरा पीटा जा रहा है। दूसरे ही क्षण वह दरबार का पता लगाकर वहां वहां पहुंचा। द्वारपाल ने रतनलाल को रोककर पूछा, क्या तुम राजा के सपने के बारे में बता सकते हो? उनकी बातें सुनाई न दी, फिर भी रतनलाल ने कहा, जी हाँ। द्वारपाल ने रतनलाल को राजा के सामने हाजिर किया। क्या तुम मेरे सपने के बारे में बता सकते हो? राजा ने पूछा। रतनलाल ने सोचा कि राजा उसे अपनी तकलीफों सुनाने के लिए कह रहा है। वह बोल उठा, महाराज, सौतेली माताओं की ईर्ष्या, उनके द्वारा दी जाने वाली यातनाएं अनादिकाल से चली आ रही है। क्या उनके बारे में विस्तार से सुनने की ज़रूरत है?
फिर भी वह कुछ और कहने को हुआ, मगर राजा ने प्रसन्न हो कहा, शाबाश। फिर क्या था, उसको एक हजार रुपयों का पुरस्कार देकर भेज दिया। राजा ने उसकी पूरी कहानी सुने बिना ही पुरस्कार दे दिया। इस पर खुश हो रतनलाल घर लौट आया और सारा समाचार अपने पिता को सुनाया। ये बातें सुनने पर रतनलाल की सौतेली माँ डर गई कि उसे राजा का आश्रय प्राप्त है। उस दिन से रतनलाल को सताना बंद किया।